Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, शिक्षा और दर्शन, Education and Philosophy के आज हम लोग सुपर 50 MCQs क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। इसमें जो बच्चे यूके एलटी ग्रेड एग्जाम देने को जा रहे हैं उन स्टूडेंट्स का बहुत ज़्यादा कमेंट है, Whatsapp पे मैसेज है कि सर कुछ क्वेश्चंस करा दीजिए, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा दीजिए। तो आपके सिलेबस को ध्यान में रखते हुए, यही आप सबका सिलेबस है जो आप सामने देख पा रहे हैं, ये आपकी यूनिट फर्स्ट है और यूनिट फर्स्ट के ही क्वेश्चंस आज हम आपको कराएंगे, वो भी आपके मोस्टली क्वेश्चंस शिक्षा और दर्शन है ना, और शिक्षा दर्शन के बीच संबंध, दर्शन क्या है, इनसे रिलेटेड आपके क्वेश्चंस रहेंगे। ठीक है, सिर्फ 50 क्वेश्चंस रहेंगे। बाकी आप लोगों का प्यार सपोर्ट, आपके कमेंट्स हमको ये बताएंगे कि आगे कितने क्लासेस करानी है। ओके, यदि आप अच्छे से सपोर्ट करते हैं, आप कमेंट करते हैं कि सर और क्वेश्चंस करवा, करवा दीजिए, तो फिर डेफिनेटली हम ये साइकोलॉजी भी करा देंगे और ये क्वेश्चंस करा दिए जाएंगे, क्योंकि सिलेबस आपका हमारे पास है, इस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपको क्वेश्चंस कराए जाएंगे। ओके, चलिए शुरू करते हैं। जो भी विद्यार्थी क्लास में लास्ट तक बना रहता है डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाला है और शिक्षा दर्शन से रिलेटेड जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहते हैं, जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, वो सारे क्वेश्चंस यहाँ पे उठाए गए हैं। आइए पहला क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन कहता है शिक्षा दर्शन किस पर विचार करता है। पहले तो ये समझिए कि आखिर शिक्षा दर्शन है क्या। भाई शिक्षा अलग है, है ना, दर्शन अलग है, उसके बावजूद भी ये दोनों शब्द साथ में क्यों हैं। आइए थोड़ा सा शिक्षा दर्शन के बारे में समझते हैं। देखिए, शिक्षा दर्शन दर्शन की वह शाखा है जिसमें हम शिक्षा संबंधी समस्याओं पर दार्शनिक दृष्टिकोण से विचार करते हैं। समझिए पॉइंट को। ये जो शिक्षा दर्शन है ये दर्शन की ही एक ब्रांच है, दर्शन की ही एक शाखा है, जिसमें हम क्या करते हैं कि जो शिक्षा से संबंधित समस्याएं होती हैं उन पर हम फिलॉसफी के पॉइंट ऑफ व्यू से विचार करते हैं। भाई किसी भी चीज को आप उसके उसको देखने के कई नजरिए होते हैं, उसके उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस ढूंढने के कई सारे आपके आस्पेक्ट हो सकते हैं, आपके विचार हो सकते हैं, आप उस पर कई दृष्टिकोण से विचार कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो शिक्षा दर्शन है इसमें क्या होता है कि जो शिक्षा से संबंधित प्रॉब्लम्स होती हैं उन पर हम विचार तो करते हैं, लेकिन यहाँ पे हम दार्शनिक दृष्टिकोण से विचार करते हैं, फिलॉसफी के पॉइंट ऑफ व्यू से उन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन ढूंढने की कोशिश करते हैं। आई बात समझ में? फिलॉसफी के पॉइंट ऑफ व्यू से। दर्शन एवं शिक्षा ने सामाजिक समस्या के संदर्भ में चिंतन करके, किसने? दर्शन और शिक्षा ने सामाजिक समस्या के संदर्भ में चिंतन करके जो समाधान दिया उस पाठ्य वस्तु को शिक्षा दर्शन की संज्ञा दी जा सकती है। आई बात समझ में? जो भी हमारी सामाजिक समस्या है उसके बारे में दर्शन और शिक्षा ने जो फिलॉसफी के पॉइंट ऑफ व्यू से उस पर विचार करके उसका जो सॉल्यूशन ढूंढा, उस पर जो उसका जो समाधान दिया, उस पाठ्य वस्तु को हम शिक्षा दर्शन की संज्ञा देते हैं।
ठीक है, और एक आपसे डेफिनेशंस पूछे जाएंगे, स्टेटमेंट पूछे जाएंगे, ये किसने कहा, वो किसने कहा। हेंडरसन कहते हैं कि शिक्षा दर्शन शिक्षा की समस्याओं के अध्ययन में दर्शन का प्रयोग है, यानी कि जो शिक्षा की समस्याएं हैं, जब उन प्रॉब्लम्स को, को सॉल्व करने के लिए हम फिलॉसफी का सहारा लेते हैं, that is called शिक्षा दर्शन, Education Philosophy. ओके, चलिए टी ई सील्स के अकॉर्डिंग कहा गया है कि शिक्षा दर्शन का कार्य शुद्ध दर्शन के द्वारा प्रतिपादित सत्यों एवं सिद्धांतों को शैक्षिक प्रक्रिया के संचालन में प्रयोग करना है। आई बात समझ में? तो ये होता है शिक्षा दर्शन। इसकी जो, अ, पीडीएफ है वो हमने पेड विद्यार्थियों को दी है, जिन्होंने पेड कंटेंट लिया है उनको हमने ये फॉरवर्ड किया है। तो यहाँ तक आप समझ गए कि जो शिक्षा दर्शन है शिक्षा संबंधित समस्याओं पर जो है दार्शनिक दृष्टिकोण से विचार करता है। चलिए अब क्वेश्चन हमारा आसानी से सॉल्व हो जाएगा कि जो शिक्षा दर्शन है वो किस पर विचार करता है? ये शिक्षा से संबंधित समस्याओं पर विचार करता है। शिक्षा दर्शन किस पर? शिक्षा से संबंधित समस्याओं पर विचार करता है, इसलिए जो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी है हमारा वह राइट हो जाएगा। इतनी बात क्लियर होती है, वेरी गुड। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शिक्षा दर्शन किन प्रश्नों को सुलझाता है? आध्यात्मिक प्रश्नों को हल करता है, लौकिक प्रश्नों को, शैक्षिक प्रश्नों को या तार्किक प्रश्नों को? चार ऑप्शन आपके सामने है। राइट क्या होगा? जो शिक्षा दर्शन है प्यारे दोस्तों, यह शैक्षिक प्रश्नों को सुलझाता है, शिक्षा से संबंधित प्रश्नों को फिलॉसफी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखता है, उस पर विचार करता है, मंथन करता है और सॉल्यूशन ढूंढता है, तो शैक्षिक प्रश्नों को सुलझाता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन में राइट हो जाएगा। शिक्षा दर्शन के मानक कार्य क्या हैं? शिक्षा दर्शन के मानक कार्य कौन-कौन से हैं? तो देखिए, शिक्षा के उद्देश्यों को निश्चित करने का एक आधार प्रस्तुत करना, कि जो शिक्षा के उद्देश्य हैं उनका एक फिक्स बेस होना चाहिए, आधार होना चाहिए। शिक्षा की पाठ्यचर्या के आधारभूत सिद्धांत प्रस्त-, अ, प्रस्तुत करना, कि जो शिक्षा की जो पाठ्यचर्या है, जो भी सिलेबस करिकुलम आप तैयार कर रहे हैं उसका भी सिद्धांत होना चाहिए। शिक्षण सिद्धांत एवं शिक्षण सूत्र का निर्धारण करना, आप कौन-कौन से सिद्धांतों का यूज करेंगे, कौन से फॉर्मूलाज का यूज कर रहे हैं टीचिंग करने के लिए, बच्चों को समझाने के लिए, किन मेथड से पढ़ा रहे हैं, उनका भी निर्धारण करना, ये शिक्षा दर्शन के मानक कार्य हैं। इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर डी रहेगा वो आपका राइट हो जाएगा। इतनी बात क्लियर होती है, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है, किसने कहा शिक्षा दर्शन शिक्षा की समस्याओं के अध्ययन में दर्शन का प्रयोग है? अभी हम जब आपको थ्योरी पढ़ा रहे थे उसमें हमने ये परिभाषा पढ़ाई है। किसने कहा है? ऐसी परिभाषा दी है हेंडरसन ने। प्यारे दोस्तों, किसने दी है परिभाषा? ये, ये हेंडरसन की डेफिनेशन है। ओके, चलिए ऑप्शन ए जो है वो यहाँ पे राइट हो जाता है। अगला क्वेश्चन कहता है शिक्षा दर्शन के परिकल्पनात्मक कार्य। यहाँ पे सिर्फ कल्पनात्मक भी लिखा हो सकता है, कल्पनात्मक, ये भी ध्यान रखिएगा। परिकल्पनात्मक आप जो है कंफ्यूज ना हो, कल्पनात्मक ही है। शिक्षा दर्शन के परिकल्पनात्मक कार्य के अंतर्गत आता है। कौन-कौन सी चीजें हैं जो परिकल्पनात्मक कार्य के अंतर्गत आती हैं? तो वो आत्मानुभूति और उसकी प्राप्ति के लिए साधन, या फिर शैक्षिक आदर्शों और मूल्यों का निर्धारण, शैक्षिक जो कॉन्सेप्ट है उनका क्लैरिफिकेशन, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आत्मानुभूति, अपनी आत्मा की अनुभूति और उसकी प्राप्ति के लिए जो साधन है वो हमारे परिकल्पनात्मक कार्य के अंतर्गत आ जाते हैं। ऑप्शन जो ए है वो यहाँ पे आपका राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपके सामने, शिक्षा दर्शन में बाहर से सिद्धांत बनाकर लागू नहीं किए जा सकते। आप कोई सिद्धांत बाहर से बनाकर के लागू नहीं कर सकते। यह कथन किसका है? यह कथन जॉन डीवी का है। ठीक है, ड्यूवी भी लिखा हो सकता है, जॉन डीवी भी लिखा हो सकता है, इसलिए जो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए है वह राइट हो जाएगा। ये जो छोटे-छोटे स्टेटमेंट होते हैं ये बड़े खतरनाक होते हैं। ये छोट बहुत बड़ा स्टेटमेंट नहीं पूछेगा, ऐसे छोटे-छोटे स्टेटमेंट पूछ लेगा, तो आप इनको ध्यान रखिएगा। ऐसा किसने कहा है? जॉन डीवी कहते हैं, ड्यूवी कहते हैं। ऑप्शन जो ए है वह राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है दर्शन और शिक्षा एक ही सिक्के के दो पहलुओं के समान है, ये कथन किसका है? तो दर्शन और शिक्षा ये एक ही सिक्के के दो पहलू के समान है, ऐसा कहते हैं रॉस। किसका स्टेटमेंट है प्यारे दोस्तों? यह रॉस का स्टेटमेंट है। ठीक है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन आपका बी है वह राइट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें मिलेगा, यथार्थता के स्वरूप का तार्किक विवेचन ही दर्शन है। यथार्थता के स्वरूप का तार्किक विवेचन ही दर्शन है, यह कथन किसका है? तो ऐसा डॉक्टर राधा कृष्णन कहते हैं। कौन कहते हैं? डॉक्टर राधा कृष्णन कहते हैं। ऑप्शन जो डी है वो राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, दर्शन विज्ञानों का विज्ञान है। छोटे-छोटे स्टेटमेंट हमने यहाँ पे दे दिए हैं ताकि आप इनको याद रखें। दर्शन विज्ञानों का विज्ञान है, यह कथन किसका है? तो दर्शन विज्ञानों का विज्ञान है, ऐसा कहते हैं कॉम्टे, अगस्त कॉम्टे। ठीक है, कौन कहते हैं ऐसा? अगस्त कॉम्टे कहते हैं। कॉम्टे भी लिखा हो सकता है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए दर्शते अनेन इति दर्शनम, यह किसकी परिभाषा है? दृश्यते अनेन इति दर्शनम जो परिभाषा है यह उपनिषद के अनुसार दी गई है। किसकी? यह उपनिषद की परिभाषा है। उपनिषद में कहा गया है कि दृश्यते अनेन इति दर्शनम, जिसका अर्थ होता है कि जिसके द्वारा देखा जाए। ठीक है, तो दर्शन वो विज्ञान है जिसे देख करके जाना जाता है। बाकी अभी दर्शन के बारे में थोड़ा और डीप से पढ़ते हैं। यहाँ से फिलॉसफी किन दो शब्दों के योग से बना है, आइए पहले फिलॉसफी को समझते हैं। देखिए यहाँ से हम पहले तो दर्शन का प्रॉपर तरीके से अर्थ समझ लेते हैं ताकि जो हमारे आगे के क्वेश्चंस हैं वो थोड़ा और इजी हो जाएं, आपको समझ आए। यहाँ से थोड़ा सा ये चार लाइनें और पढ़ लीजिए, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। मानव क्या है कि चिंतनशील प्राणी है जो चिंतन करता है, हर समस्या पर विचार कर सकता है, और मानव जीवन स्वयं एक दर्शन है। ठीक है, संसार का प्रत्येक मनुष्य दार्शनिक है।
दर्श, भाई दर्शन का अर्थ क्या होता है? दर्शन का मतलब होता है किसी चीज को देखना, है ना। हम कहते हैं हम मंदिर जा रहे हैं भगवान के दर्शन करने, यानी कि हम भगवान को साक्षात देखने जा रहे हैं, तो किसी चीज को देखना ही तो दर्शन है। तो हर संसार का प्रत्येक मनुष्य एक दार्शनिक है, क्योंकि वो जन्म से मृत्यु तक प्रकृति में घटित होने वाली सभी घटनाओं को अनुभव करता है। फिर वो इन अनुभवों पर चिंतन मनन करता है। इसके बाद वो किसी न किसी निष्कर्ष पर पहुंचता है। आप भाई, आपके सामने कोई भी चीज़ आती है, आप उस पर चिंतन करते हैं, मनन करते हैं, फिर एक कंक्लूजन निकल करके आता है, एक निष्कर्ष निकल करके आता है कि आखिर वो चीज़ राइट है, रॉन्ग है, क्या है। इन्हीं निष्कर्षों के आधार पर वो अपने विश्वासों, आदर्शों और धारणाओं का निर्माण भी करता है। उसी निष्कर्ष के आधार पर आप उसके प्रति आपका विश्वास कैसा है, उस पर आप विश्वास कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, आपके क्या कॉन्सेप्ट हो सकते हैं, धारणा क्या है आपकी उसके बारे में, ठीक है, तभी आप निर्णय लेते हैं। दर्शन हमारी सत्य के प्रति जिज्ञासा की पूर्ति करता है। ये क्वेश्चन यहाँ से कई बार पूछा गया है, तो आप ध्यान रखिएगा कि जो दर्शन है ये हमारे सत्य के प्रति जो जिज्ञासा है उसकी पूर्ति करता है। भाई हर व्यक्ति जानना चाहता है, सत्य के प्रति जिज्ञासा होती है कि यार इसका फैक्ट क्या है, सही क्या है, है ना, सही हर व्यक्ति जानना चाहता है। तो दर्शन जो है ये उसकी पूर्ति कर देता है। जब हम किसी चीज़ को साक्षात देख लेते हैं तो हम, हमारे अंदर जो क्यूरियोसिटी होती है वो वहाँ पे उसका एंड हो जाता है, यानी कि वो पूर-, पूरी हो जाती है। व्यक्ति जिस वातावरण में रहता है उसकी यथार्थता जानने का वह प्रयत्न करता है। यथार्थ का मतलब क्या है? यथार्थ का मतलब होता है रियलिटी क्या है इसके पीछे, है ना, सत्य क्या है, सही क्या है। तो आप जहां भी रहते हैं वहां की यथार्थता, वहां की रियलिटी को आप समझना चाहते हैं। मनुष्य के अंदर तथ्यों को जानने, देखिएगा, मनुष्य के अंदर तथ्यों को जानने की जिज्ञासा, संदेह और आत्मिक अशांति रहती है। जानने के बाद उसे सेटिस्फैक्शन फील होता है, यही दर्शन है। मनुष्य के अंदर हर फैक्ट को जानने की जिज्ञासा होती है कि आखिर इसके पीछे रीजन क्या है, इसको सही क्या है, सटीक क्या है। एक संदेह आपके अंदर बना रहता है। आपकी जो आत्मा है वो शांत नहीं रहती जब तक आप सही चीज को समझ नहीं लेते, और जानने के बाद आपको बहुत सेटिस्फैक्शन महसूस होता है, आत्मसंतुष्टि मिल जाती है। That is called philosophy. यही तो दर्शन है। दर्शन का प्रॉपर अर्थ अगर आप समझना चाहते हैं तो वह भी आप समझ लीजिए। दर्शन शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा के शब्द दृश धातु के करण अर्थ में ल्युट प्रत्यय लग करके हुई है। ध्यान रखिएगा, यहां से क्वेश्चन पूछ लेता है। इसका अर्थ है जिसके द्वारा देखा जाए। ओके, दर्शन को अंग्रेजी भाषा के फिलॉसफी शब्द का हिंदी रूपांतरण माना जाता है। इंग्लिश में इसको फिलॉसफी कहते हैं, जो यूनानी भाषा के दो शब्दों फिलॉस और सोफिया से मिलकर के बना है।
अंग्रेजी शब्द फिलॉसफी है, यह यूनानी भाषा के दो शब्द फिलॉस और सोफिया से मिलकर के बना है। फिलॉस का अर्थ होता है प्रेम और सोफिया का अर्थ होता है ज्ञान। ठीक है, दोनों का अर्थ अलग-अलग समझ गए। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि फिलॉसफी में फिलॉस का अर्थ क्या है या सोफिया का अर्थ क्या है, तो फिलॉस का अर्थ होता है प्रेम, सोफिया का अर्थ होता है ज्ञान। इस प्रकार फिलॉसफी का शाब्दिक अर्थ विद्या अनुराग या फिर ज्ञान से प्रेम हुआ। इतनी बात समझ में आई आपके? वेरी गुड, आगे बढ़िए। दर्शन शब्द से मानसिक प्रक्रिया के जो हमारी मेंटल प्रोसेस होती है, इसके तीनों पक्षों ज्ञान, कर्म और भाव निहित हैं। सत्य का साक्षात दर्शन करना ही दर्शन कहलाता है। इतनी बात क्लियर होती है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अरस्तु कहते हैं दर्शन ऐसा विज्ञान है जो परम तत्व के यथार्थ स्वरूप की जांच करता है। वहीं पे आपके प्लेटो कहते हैं पदार्थ के यथार्थ स्वरूप का ज्ञान ही दर्शन है। कॉम्टे कहते हैं दर्शन विज्ञानों का विज्ञान है। राधाकृष्णन कहते हैं यथार्थता के स्वरूप का तार्किक विवेचन ही दर्शन है। और गांधी जी कहते हैं यह दर्शन को एक प्रयोग मानते हैं गांधी जी, जिसमें मानव व्यक्तित्व एवं सत्य उसकी विषय वस्तु होती है, उसको जानने के लिए हम प्रमाण एकत्रित करते हैं। तो ये था हमारा दर्शन जिसको आपने समझ लिया। ओके, तो हमारा ये क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होता है। फिलॉसफी, अ, किन दो शब्दों के योग से बना है? तो ये फिलॉस और सोफिया दो शब्दों से मिला है। फिलॉस का अर्थ हमने अभी आपको बताया विद्या, और सोफिया का अर्थ यहाँ पे हमने बताया अनुराग, यानी कि विद्या से अनुराग, ज्ञान से प्रेम। तो यह फिलॉस और सोफिया से मिलकर के बना है। ऑप्शन जो ए है वो राइट हो जाता है। मूल्यों से संबंधित दर्शन शास्त्र की उपशाखाओं को क्या कहा जाता है? मूल्यों से संबंधित दर्शन शास्त्र की उपशाखा को प्यारे दोस्तों हम नीति शास्त्र कहते हैं। क्या कहते हैं? नीति शास्त्र कहा जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट हो जाता है। दर्शन शास्त्र की शाखा है, कौन सी है दर्शन शास्त्र की शाखा? तो भैया इसमें आपकी ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा, मूल्य मीमांसा, ये सभी जो हैं वो दर्शन शास्त्र की ही ब्रांच हैं, दर्शन शास्त्र की ही शाखा हैं। यदि आप अच्छा करना चाहते हैं तो सिर्फ क्वेश्चंस को ना रटें, उनमें सही क्या है उसके डीप में भी जाएं, गहराई में भी जाएं। जैसे हमने ये तो बता दिया कि दर्शन के तीन क्षेत्र हैं, तत्वमीमांसा, ज्ञान मीमांसा, मूल्य मीमांसा। अब तत्वमीमांसा के अंतर्गत क्या आता है, ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत क्या आता है, मूल्य मीमांसा के अंतर्गत आता है, इसमें भी दो मिनट लगेंगे, इसको समझते चलिए। आइए समझते हैं। देखिए दर्शन का जो अध्ययन क्षेत्र है प्यारे दोस्तों बहुत व्यापक है। ये एक ऐसा अध्ययन है जिसमें संपूर्ण ब्रह्मांड और उसकी समस्त क्रियाओं की वास्तविक खोज इंक्लूड होती है। इसमें प्रकृति एवं ईश्वर के संबंध में गहन चिंतन किया जाता है।
दर्शन के अध्ययन क्षेत्र को मुख्य रूप से तीन भागों में बांटा गया है। पहला है आपका तत्व मीमांसा, जिसको मेटाफिजिक्स कहते हैं, ज्ञान मीमांसा इपिस्टेमोलॉजी कहते हैं, मूल्य मीमांसा एक्सियोलॉजी कहते हैं। इतनी बात क्लियर होती है, वेरी गुड। तो ये तो हो गए आपके तीन दर्शन शास्त्र की शाखा में आपका ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा, मूल्य मीमांसा, तीनों चीजें आ गई। चलिए अब एक एक को समझ लेते हैं। तत्व मीमांसा क्या होती है? जो तत्व मीमांसा है इसके अंतर्गत सत्य की खोज की जाती है। आपसे क्वेश्चन इस तरीके से पूछेगा, दर्शन शास्त्र की किस शाखा के अंतर्गत सत्य की खोज की जाती है? तो भैया तत्व मीमांसा के अंतर्गत सत्य की खोज की जाती है। इतनी बात क्लियर होती है, ठीक है। तत्व ज्ञान मूलतः मनुष्य, जगत, ईश्वर और परलोक से संबंधित है। क्वेश्चन पूछेगा तत्व ज्ञान मूलतः किससे संबंधित है, ऑप्शन में दे देगा, तो मनुष्य, जगत, ईश्वर और परलोक से संबंधित है। ठीक है, जो तत्व मीमांसा है इसमें ईश्वर के अस्तित्व और ईश्वरीय सत्ता, जीव और आत्मा के अस्तित्व, जगत का स्वरूप, जगत का आदि और जगत का अंत आदि से जुड़े प्रश्नों का अध्ययन किया जाता है। किसके अंतर्गत? तत्व मीमांसा के अंतर्गत। जिन विद्यार्थियों को हमने ये पेड कंटेंट दिया है, ठीक है, जिनको ये पीडीएफ हमने दी है, वो इस, इसी तरीके से पढ़ें। किस तरीके से? इसी तरीके से, ठीक है, एक एक पॉइंट को इस तरीके से ध्यान से, अन्यथा काम नहीं चलेगा। ओके, ज्ञान मीमांसा को समझिए। यह सत्य संबंधी ज्ञान का विकास करता है। दर्शन शास्त्र की कौन सी शाखा सत्य संबंधी ज्ञान का विकास करती है? तो वो है आपकी ज्ञान मीमांसा। ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत ज्ञान से संबंधित निम्न समस्याओं या ज्ञान से संबंधित सीमाओं का अध्ययन किया जाता है। जैसे ज्ञान क्या है, ज्ञाता और ज्ञेय में संबंध क्या है, ज्ञान की सीमाएं क्या हैं, ज्ञान की सीमाएं क्या हैं, ज्ञान के स्रोत क्या हैं, ज्ञान कहाँ से आता है, इसका स्वरूप क्या है, प्रोसेस क्या है, ज्ञान का विज्ञान और दर्शन से क्या संबंध है। इस तरीके इस तरीके के जो क्वेश्चंस हैं इनका आंसर हमको ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत मिलता है। बचता है मूल्य मीमांसा। देखिए इसका संबंध जीवन की सत्यता से होता है। मूल्य तभी सत्य होते हैं, आपकी वैल्यूज तभी सत्य है जब हम उनके बारे में अनुभूति करते हैं। मनुष्य के जीवन का जो लक्ष्य बिंदु होता है उसका आकलन मूल्यों से किया जाता है। मूल्य शास्त्र को भी मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है, तर्कशास्त्र, नीतिशास्त्र और सौंदर्य शास्त्र। ठीक है, इतनी चीजों को आपने समझ लिया, वेरी गुड। हम चाहते तो सिर्फ इतना बता सकते थे कि उपरोक्त सभी आपका आंसर राइट हो जाएगा, बात खत्म, लेकिन नहीं, इतने से आपका काम नहीं चलेगा। यह आपका कंपटीशन का एग्जाम है तो आपको बेहतर तरीके से डीप जाना होगा। ठीक है, ऑप्शन डी राइट हो गया, वेरी गुड। ये जो फिलोसफी की पीडीएफ है इसको लेने के लिए आप हमें इस नंबर पे 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। उसमें लिखिएगा यूके एल टी ग्रेड के लिए नोट्स चाहिए, ठीक है, तो हम आपको प्रोसेस बता देंगे, भेज देंगे, जिसमें हम आपको ये जो फिलॉसफी की पीडीएफ है ये आपको फॉरवर्ड कर दी जाएगी, आपको साइकोलॉजी की पीडीएफ फॉरवर्ड कर दी जाएगी, आपको टेक्नोलॉजी आईसीटी की पीडीएफ फॉरवर्ड कर दी जाएगी, ये कंटेंट आपको दे दिया जाएगा। क्वेश्चन कहता है प्राचीन ग्रंथों में दर्शन के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो प्यारे दोस्तों, प्राचीन ग्रंथों में अगर दर्शन के लिए शब्द की बात हो रही है तो वहाँ पे आन्वीक्षिकी शब्द का प्रयोग किया जाता है। किसका? आन्वीक्षिकी शब्द का प्रयोग किया जाता है, इसलिए ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 15 है आपके सामने, ज्ञान मीमांसा में अध्ययन किया जाता है। किसका अध्ययन किया जाता है भाई? तो ज्ञान मीमांसा में ज्ञान की सीमाओं का अध्ययन किया जाता है, ज्ञान के स्रोत का अध्ययन किया जाता है, ज्ञान के स्वरूप का अध्ययन किया जाता है ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत। और ज्ञान क्या है, उसकी प्रक्रिया क्या है, ज्ञाता और ज्ञान ज्ञान में क्या संबंध है, इनका जो अध्ययन है वो ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत किया जाता है। बाकी जैसे प्रकृति है, ईश्वर है, सृष्टि है, है ना, और मनुष्य है, परलोक है, इन सब का अध्ययन किसके अंतर्गत होता है? इन सब का अध्ययन तत्व मीमांसा के अंतर्गत होता है प्यारे दोस्तों, ठीक है। According to the question answer हमारा जो बी है वो राइट हो जाता है। इतनी बात क्लियर होती है, ठीक है। अभी हमने पीछे पढ़ा था दर्शन शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। दर्शन शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है ज्ञान के प्रति अनुराग। हमने आपको बताया था फिलोस दर्शन को इंग्लिश में फिलॉसफी कहते हैं। फिलॉसफी दो शब्दों से बना है, फिलोस और सोफिया। फिलोस का अर्थ होता है विद्या, सोफिया का अर्थ होता है अनुराग। तो विद्या के प्रति अनुराग यानी कि ज्ञान के प्रति अनुराग, ज्ञान से प्रेम, ये होता है दर्शन का शाब्दिक अर्थ। शिक्षा वह है जिसका प्रमुख साध्य मुक्ति है। लिखा है भैया, ये कहाँ लिखा है? तो ये उपनिषद में लिखा है, वेदों में नहीं, गीता में नहीं, रामायण में नहीं। कहाँ लिखा है सर? ये लिखा है उपनिषद में। क्या लिखा है? शिक्षा वह है जिसका प्रमुख साध्य मुक्ति है। ऑप्शन ए राइट हो गया, वेरी गुड। आप लास्ट में जरूर बताएंगे कि क्वेश्चंस कैसे हैं। किसके अनुसार शिक्षा आत्मा अनुभूति के लिए है? कौन कहते हैं? विवेकानंद, कौटिल्य, शंकराचार्य या फिर अरस्तु? तो ये बात कहने हैं, कहने वाले हैं शंकराचार्य। शंकराचार्य के अकॉर्डिंग शिक्षा आत्मा की अनुभूति के लिए है। Okay, option C Shankaracharya is the right one over here. Education शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से मानी जाती है? आइए थोड़ा सा Education के बारे में भी पढ़ लीजिए। और ये शिक्षा का अर्थ अगर आप डालेंगे यूट्यूब पे, शिक्षा का अर्थ बाय SP SIR, तो ये लेटेस्ट वीडियो एक पड़ा है शिक्षा का अर्थ, उसमें हमने सब चीज़ें समझाई हुई हैं शिक्षा के बारे में। हालांकि यहाँ पे हम सिर्फ इसके शाब्दिक अर्थ को पढ़ेंगे। देखिए, आ, किसी शब्द की उत्पत्ति को जानने के लिए सबसे पहले ये जानना आवश्यक होता है कि वो शब्द किस भाषा से प्रकट हुआ है, ठीक है। जैसे शिक्षा शब्द हिंदी भाषा का है, शिक्षा शब्द किसका है? ये हिंदी भाषा का है। और हिंदी भाषा की जो उत्पत्ति है वो संस्कृत भाषा से हुई है। तो शिक्षा शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के दो शब्दों से मानी जाती है। कहाँ से? शिक्षा शब्द की जो उत्पत्ति है वो संस्कृत के दो शब्दों से मानी जाती है। एक है शिक्ष धातु, दूसरा है साक्ष्य धातु।
अब इसमें शिक्ष का अर्थ है सीखना अथवा ज्ञान प्राप्त करना अथवा अध्ययन करना, और साक्ष्य जो दूसरी धातु है इसका अर्थ होता है अनुशासन में रखना, कंट्रोल में रहना, नियंत्रण में रखना और निर्देश देना। ये होता है साक्ष्य का अर्थ। दोनों को, दोनों को समझ गए आप। अब ये तो हो गई संस्कृत की बात, हम आते हैं इंग्लिश पे, जैसा कि हमसे क्वेश्चन भी पूछ रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप बस ध्यान से समझते चलिए, कहीं नहीं मिलेगा कंटेंट। शिक्षा शब्द अंग्रेजी भाषा के Education शब्द का पर्यायवाची है। ओके, Education शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के निम्न शब्दों से मानी जाती है। कोई एक शब्द नहीं है प्यारे दोस्तों, कई सारे शब्द हैं। कितने? कई सारे शब्द हैं आपके, जैसे एडुकेटम हो गया, एडुसियर हो गया, एडुकेयर हो गया, ये तीन शब्द हैं। ओके, Education शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के एडुकेटम, एडुसियर और एडुकेयर से हुई है। एडुकेटम का अर्थ होता है शिक्षित करना। एडुकेटम का अर्थ क्या होता है? शिक्षित करना। एडुकेटम शब्द ए और डू को दो शब्दों से मिलकर के बना है। ठीक है, ये दो शब्दों से मिलकर के बना है। अब इसमें ए का अर्थ है अंदर से और डूको का अर्थ है आगे बढ़ना, यानी कि अंदर से आगे बढ़ना। लैटिन भाषा के एडुकेयर और एडुसियर, एडुसियर, एडुकेयर शब्द भी शिक्षा के इसी अर्थ को प्रकट करते हैं। ओके, आप देखिए एडुकेयर का अर्थ है शिक्षित करना, टू एजुकेट, बाहर ले आना, टू ब्रिंग अप या फिर विकसित करना। जो दूसरा वर्ड है एडुसियर, इसका अर्थ है विकसित करना, बाहर निकालना। इस प्रकार उत्पत्ति के आधार पर शिक्षा का अर्थ बालक की अंतर्निहित शक्तियों या गुणों को विकसित करके उसका सर्वांगीण विकास करने की एक क्रिया होती है। क्या होता है? शिक्षा का अर्थ होता है बालक की जो अंतर्निहित शक्तियां हैं, बालक के अंदर जो जन्मजात शक्तियां उसको मिली हैं, उनको बाहर निकालने का काम शिक्षा करती है। जैसे कहा गया है कि हम बच्चे को बाहर से कुछ नहीं सिखाते, जो बच्चे के अंदर जन्मजात शक्तियां होती हैं शिक्षा के माध्यम से टीचर उनको बाहर निकालता है, हम उसको कुछ नहीं देते। ठीक है, तो ये उसकी जो अंतर्निहित शक्तियाँ हैं, जो गुण हैं, उनको बाहर निकालने का काम शिक्षा करती है। इतनी बात क्लियर होती है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बात करें तो Education शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के एडुकेटम, किससे? एडुकेटम, ठीक है, एडुकेटम शब्द से मानी जाती है। अब इसमें दूसरे शब्द क्या थे? एडुसियर और एडुकेयर भी थे, हालांकि यहाँ पे वो शब्द नहीं है तो हम उनके साथ में नहीं जाएंगे, हम जाएंगे ऑप्शन नंबर जो ए है हमारा वो यहाँ पे राइट हो जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन कहता है शिक्षा का अर्थ व्यक्ति के कितने पक्षों का समायोजित विकास भी माना जाता है। तो शिक्षा का अर्थ जो है वह व्यक्ति के कितने पक्षों का समायोजित विकास, तो वह हमारा चार पक्षों का समायोजित विकास भी माना जाता है। हम आपको बताएंगे कि वो चार पक्ष कौन-कौन से हैं। देखिएगा, इसमें चार पक्ष होते हैं हमारे, ध्यान दीजिए। एक तो है हेड, चार पक्ष हैं, हेड। दूसरा होता है हार्ट, ध्यान रखिएगा, रट लीजिएगा, याद ना हो तो क्वेश्चन पूछ सकता है। तीसरा है हैंड और चौथा है हेल्थ। क्या है? हेल्थ। ये चार वो पक्ष हैं। शिक्षा का अर्थ व्यक्ति के चार पक्षों का समायोजित विकास भी माना जाता है। वो चार पक्ष हमारे हैं, पहला है हेड, दूसरा है हार्ट, तीसरा है हैंड, चौथा है हेल्थ। अब दूसरी बात इसमें देखिएगा कि हेड का मतलब यहाँ पे क्या है? हेड का मतलब है आपका मस्तिष्क अथवा सिर या फिर आपका दिमाग, ठीक है। और शिक्षा के द्वारा व्यक्ति के विकास का एक पक्ष जो है वो उसका हेड भी होता है, मस्तिष्क भी होता है। मस्तिष्क अथवा मेंटल डेवलपमेंट में जैसे ज्ञान प्राप्त करना, आपकी थिंकिंग है, दूरदर्शिता से आभास करना, समझना, इमेजिनेशन करना, तर्क करना, ठीक है, समस्या समाधान से निर्णय लेने की योग्यताओं का योग्यताओं का विकास करना, ये सभी चीज़ें आपके हेड के अंतर्गत होती हैं, ठीक है, आपके सिर में आती हैं ये चीज़ें, मस्तिष्क विकास में आती हैं चीज़ें। दूसरा है हार्ट की बात करेंगे। हार्ट, इसमें हार्ट में क्या-क्या बताया गया है? जो हमारी प्रेजेंट Education में Education है, इसमें व्यक्ति के भावात्मक पक्ष पर विशेष बल दिया जाता है, जिसको हार्ट के अंतर्गत रखा गया है। ये दूसरा पक्ष हो गया। तीसरा पक्ष हैंड होता है। हैंड यानी कि हाथ। यहाँ पर जो व्यावसायिक क्षमता होती है उसका प्रतीक है आपका हैंड। शिक्षा का अर्थ है, शिक्षा का उद्देश्य होता है कि बालक को निर्भर पर निर्भरता से आत्मनिर्भर बनाओ। बच्चे को कुछ ऐसा व्यवसाय सिखा दो कि वह अपने आप खुद आत्मनिर्भर बन जाए। तो यहाँ पे व्यावसायिक क्षमता का प्रतीक है हैंड, ठीक है। और गांधी जी ने भी हस्तकला की शिक्षा पर ही बल दिया है। चौथा पॉइंट हमारा हेल्थ का आता है, स्वास्थ्य है। उचित स्वास्थ्य निर्माण के बिना शिक्षा अधूरी है। आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं होगा तो फिर आपका मस्तिष्क भी अच्छे से काम नहीं करेगा, क्योंकि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण होता है। स्वास्थ्य के दुर्बल होने से मस्तिष्क, हृदय और हाथ का उचित विकास नहीं हो सकता। इसलिए चौथा जो पक्ष रखा गया है वह हेल्थ का रखा गया है, स्वास्थ्य का रखा गया है। अब तो आप नहीं भूलेंगे, कभी नहीं भूलेंगे, I hope, ठीक है। ऑप्शन जो आपका फोर्थ वन है वह राइट हो गया, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, किसने कहा है? शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, ऐसा जॉन डीवी कहते हैं। और भैया तीन मुख कौन कौन से हैं? तीन मुख में एक तो आपका शिक्षक हो गया, दूसरा शिक्षार्थी हो गया, क्या हो गया, दूसरा शिक्षार्थी हो गया, तीसरा आपका सिलेबस या फिर पाठ्य वस्तु हो गई, पाठ्य वस्तु। ये होते हैं शिक्षा के तीन मुख, ठीक है। इसीलिए उन्होंने शिक्षा के त्रिमुखी प्रक्रिया कहा है। जॉन डीवी कहते हैं कि जो है शिक्षक, शिक्षार्थी और पाठ्यवस्तु ये शिक्षा के तीन मुख्य तत्व होते हैं, इसलिए शिक्षा को उन्होंने त्रिमुखी प्रक्रिया कह दिया जॉन डीवी ने। ऑप्शन जो बी है वह राइट हो जाता है। शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है, ये सिर्फ शिक्षा की प्रोसेस में दो तत्वों को महत्व देते हैं, वो है जॉन एडम्स। प्यारे दोस्तों कौन है? जॉन एडम्स। ये कहते हैं कि इसमें जो है आपका शिक्षक और शिक्षार्थी ही महत्वपूर्ण हैं। तो जॉन एडम्स ने क्या किया है शिक्षा में, इन्होंने द्विपक्षीय प्रक्रिया बताया। ये कहते हैं कि सिर्फ शिक्षा में जो है वो दो पक्ष होते हैं। कितने पक्ष होते हैं? सिर्फ दो पक्ष होते हैं। कौन-कौन से? पहला वो जो प्रभावित करता रहता है यानी कि टीचर, और दूसरा जो प्रभावित होता है यानी कि विद्यार्थी। तो दो तत्व आते हैं, शिक्षक और विद्यार्थी। इन्होंने पाठ्यवस्तु को महत्व नहीं दिया है। कौन? जॉन एडम्स। इन्होंने पाठ्यवस्तु को भी इंक्लूड किया है, इन्होंने त्रिमुखी कहा है और ये दोमुखी कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन कहता है एडुकेटम शब्द का अर्थ क्या है? अभी हमने पीछे आपको पढ़ाया था एडुकेटम, यस, यानी कि ये जो है हमारा दो शब्दों से बना है, ई और डूको। ई का अर्थ होता है अंदर से, डूको का अर्थ होता है बाहर की ओर। तो ये हो गया हमारा अंदर से बाहर की ओर, यानी कि अंतः को आगे बढ़ाना, आंतरिक शक्तियों का विकास करना। तो इसलिए ऑप्शन जो है इसमें जो बेस्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, आंतरिक शक्तियों का विकास करना। Education शब्द का अर्थ है आंतरिक शक्तियों का विकास करना। ऑप्शन बी राइट हो जाता है। शिक्षा, शिक्षा के व्यावसायिक साधन कौन से हैं? देखिए दो प्रकार के साधन होते हैं, एक तो व्यावसायिक होते हैं, दूसरे अव्यावसायिक होते हैं। क्या? व्यावसायिक और अव्यावसायिक। तो शिक्षा के व्यावसायिक साधन इसमें से कौन से हो जाएंगे? टेलीविजन, फिल्म, पत्र पत्रिकाएं, ये सभी जो हैं वो शिक्षा के व्यावसायिक साधन हैं। Option D is the right one. चलिए अब यहाँ से ये भी समझ लीजिए कि व्यावसायिक साधन कौन से होते हैं, अव्यावसायिक साधन कौन से होते हैं। देखिए व्यावसायिक साधन वे हैं जो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से व्यक्ति का ज्ञान बढ़ाने का काम करते हैं, व्यक्ति का ज्ञान बढ़ाते हैं। साथ ही वे व्यक्ति के व्यवहार आचरण को भी प्रभावित करते हैं। आपका जो व्यक्ति का जो व्यवहार है उसके, उसका जो आचरण है उसको, उस पर भी प्रभाव डालते हैं। ये जो व्यावसायिक साधन होते हैं इनका प्रयोग व्यावसायिक दृष्टि से किया जाता है, इसीलिए इन्हें व्यावसायिक साधन कहा गया है। व्यावसायिक साधनों में आप जैसे आपका रेडियो है, टेलीविज़न है, फिल्म है, पत्र पत्रिकाएं, नाटक हो गए आदि को स्थान प्रदान किया गया है। तो आप याद रखिएगा ये हमारे किसके अंतर्गत आते हैं, ये हमारे व्यावसायिक साधन है। आपसे क्वेश्चन दे देगा कि इसमें से व्यावसायिक साधन कौन सा नहीं है, ठीक है, तो आपको अगर पता होगा तो आप लगा पाएंगे निशान कि ये वाला व्यावसायिक नहीं है, ये तो अव्यावसायिक है। फिर इतनी बात हो गई। अव्यावसायिक साधन वे हैं जिनका उद्देश्य न किसी व्यवसाय को बढ़ाना होता है और न इनका शिक्षा के लिए आयोजन किया जाता है। जिनका उद्देश्य ना तो किसी व्यवसाय को बढ़ाना है और ना ही इनका जो है शिक्षा के लिए आयोजन किया जाता है। इनका प्रयोग समाज सेवा की दृष्टि से किया जाता है। इसके लिए कि जो है समाज सेवा हो, जैसे इनमें खेल क्लब हो गए, समाज कल्याण केंद्र हो गए, ठीक है, प्रौढ़ शिक्षा के केंद्र हो गए, स्काउटिंग हो गई, युवा संगठन हो गया, ये सभी शिक्षा के अव्यावसायिक साधन के अंतर्गत आते हैं। इतनी बात क्लियर होती है। ये क्वेश्चन भी हमारा कवर होता है, चाहे टेलीविज़न हो, फिल्म हो, पत्र पत्रिकाएं हो, रेडियो हो, प्रेस हो, नाटक हो, ये सभी शिक्षा के व्यावसायिक साधन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है इनमें से कौन सा शिक्षा का अव्यावसायिक साधन नहीं है। अभी मैंने जस्ट आपको पीछे बताया है, समाज कल्याण केंद्र यह अव्यावसायिक साधन है। समाज कल्याण क्या है? ये अव्यावसायिक साधन है। और स्काउटिंग एवं गर्ल गाइड संगठन यह भी अव्यावसायिक साधन है। रेडियो ये अव्यावसायिक नहीं है, ये व्यावसायिक है, व्यावसायिक साधन है हमारा रेडियो। खेल क्लब जो है यह भी अव्यावसायिक साधन है। तो हमसे पूछ रहा था कि अव्यावसायिक साधन नहीं है, रेडियो अव्यावसायिक साधन नहीं है, यह व्यवसाय में आ जाएगा, टेली व्यवसाय, टेलीविज़न व्यवसाय में आ जाएगा, रेडियो, टेलीविज़न, फिल्म हो गई, ये सब चीज़ें व्यवसाय में आती हैं। ऑप्शन सी राइट हो जाता है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन कहता है औपचारिक शिक्षा का अर्थ क्या होता है? मंदिर, मस्जिदों, चर्चों, गुरुद्वारों आदि में दी गई शिक्षा ये तो अनौपचारिक के अंतर्गत आएगी। परिवार में प्राप्त शिक्षा अनौपचारिक के अंतर्गत आएगी। जो औपचारिक शिक्षा होती है इसमें समय, स्थान, सिलेबस सब कुछ निश्चित होता है। ठीक है, स्थान निश्चित होता है, आने जाने का समय निश्चित है। विद्यालयों, महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों आदि में दी जाने वाली शिक्षा औपचारिक शिक्षा कहलाती है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। आइए थोड़ा सा औपचारिक शिक्षा के बारे में पढ़ लेते हैं फटाफट से। औपचारिक शिक्षा से अर्थ है कि इस प्रकार की शिक्षा विद्यार्थियों को विद्यालयों में शिक्षकों के द्वारा एक निश्चित योजना और पाठ्यक्रम के अंतर्गत दी जाती है। औपचारिक शिक्षा कुल मिलाकर के स्कूली शिक्षा होती है। इस प्रकार की टीचिंग को योजना पहले से ही बना दी जाती है। इस प्रकार का जो शिक्षण है उसकी प्लानिंग पहले से तैयार कर ली जाती है और इसका उद्देश्य भी निश्चित कर दिया जाता है किस उद्देश्य को लेकर के कौन सा सिलेबस हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं। इस प्रकार की शिक्षा को विद्यार्थी भी जानते बूझते प्राप्त करते हैं, यानी कि एक्टिव होकर के औपचारिक शिक्षा को ग्रहण करते हैं, सक्रिय होकर के।
औपचारिक शिक्षा में विद्यार्थी को निश्चित समय पर नियमित रूप से ज्ञान प्रदान किया जाता है। एक निश्चित समय पर और नियमित रूप से, टाइम फिक्स होता है। आठ बजे विद्यालय पहुंचना है तो पहुंचना है, साढ़े आठ बजे गेट बंद हो जाएगा, स्कूल टीचर मार के भगा देंगे, है ना। और दो बजे छुट्टी होगी तो दो बजे ही स्कूल से निकल पाओगे, समय फिक्स होता है, ठीक है। और इस प्रकार की शिक्षा का प्रमुख साधन और केंद्र विद्यालय होते हैं, ठीक है। औपचारिक शिक्षा कहाँ प्राप्त होती है? विद्यालय में। परंतु विद्यालय के साथ साथ पुस्तकालय, प्रयोगशाला, अजायब घर, पुस्तकें आदि अन्य साधन होते हैं। ये अन्य साधन हैं जिनसे विद्यार्थी ज्ञान का अर्जन करते हैं। यहाँ पे जैसे क्लास चल रही है, यहाँ से हम औपचारिक शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। ये सब क्या है? औपचारिक शिक्षा यहाँ से हम ग्रहण करते हैं। अनौपचारिक शिक्षा क्या होती है? अनौपचारिक शिक्षा को अनियमित शिक्षा भी कहते हैं। इस प्रकार की शिक्षा जन्म भर चलती है, यानी कि जन्म भर, यानी कि कह सकते हैं जन्म से मृत्यु तक, जन्म से मृत्यु तक, वूम्ब टू टॉम्ब भी तो कह सकते हैं कि गर्भ से कब्र तक, वूम्ब टू टॉम्ब यानी कि गर्भ से कब्र तक चलती है। जैसे अभिमन्यु ने माँ के गर्भ में ही चक्रव्यूह तोड़ने का ज्ञान, चक्रव्यूह में जाने का ज्ञान हासिल कर लिया था, कैसे चक्रव्यूह को तोड़ा जाता है। तो इस प्रकार की शिक्षा वहाँ से शुरू हो जाती है। इस प्रकार की शिक्षा में विद्यालय या टीचर की औपचारिकता बिल्कुल ना के बराबर होती है। अनौपचारिक शिक्षा में बालक को हंसते, खाते, पीते, काम करते, उठते, बैठते अचानक अनायास ज्ञान प्राप्त होता रहता है। हम किसी के बर्थडे पार्टी में जा रहे हैं, किसी की शादी में जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, हम वहाँ से जो हमें सीखने को मिला, that is informal education. अपने माँ बाप, मित्र, भाई बहन, पड़ोसी, समाज के अन्य व्यक्ति जिनसे भी बालक का परिचय होता है, वह सबसे कुछ ना कुछ ज्ञान की बात सीख ही लेता है। That is called informal education. अनौपचारिक शिक्षा में कोई निश्चित योजना, कोई लेसन प्लान, कोई टाइमिंग, कोई स्थान निश्चित नहीं होता। बच्चे का परिवार, मित्र समूह, पड़ोसी, समाचार पत्र पत्रिकाएं, टीवी, रेडियो, जनसंचार के अन्य साधन, दल, गुट, खेल आदि अनौपचारिक शिक्षा के साधन हैं। हम परिवार के साथ मस्ती कर रहे हैं, वहाँ भी सीख रहे हैं, टेलीविज़न देख रहे हैं, वहाँ भी सीख रहे हैं, हम समाज के बच्चों के साथ प्लेग्राउंड में हैं, वहाँ भी सीख रहे हैं। तो आपने यहाँ पे ऑप्शन जो सी था वो राइट हो गया था। और हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से शिक्षा का निरौपचारिक पूछ रहा है। अब अब ये तो ना तो औपचारिक पूछ रहा है ना तो अनौपचारिक पूछ रहा है। इसने क्या पूछा है? इसने निरौपचारिक पूछा है। तो प्रौढ़ शिक्षा के केंद्र जो हैं वो निरौपचारिक साधन हो जाएंगे। इसमें ना तो औपचारिक शिक्षा, इसमें औपचारिक और अनौपचारिक दोनों ही शिक्षाओं का कलेक्शन होता है, दोनों का सब शामिल होता है। तो प्रौढ़ शिक्षा के केंद्र निरौपचारिक के अंतर्गत आएंगे। कौन सा दर्शन नास्तिक संप्रदाय के अंतर्गत आता है? कौन सा दर्शन है जो नास्तिक संप्रदाय के अंतर्गत आता है? प्यारे दोस्तों वो हो जाएगा हमारा जैन। जो जैन दर्शन है यह नास्तिक संप्रदाय के अंतर्गत आता है। देखिए आपको बताते चलें कि जो भारतीय दार्शनिक संप्रदाय हैं इनको आस्तिक और नास्तिक दो वर्गों में बांटा गया है। किसमें? आस्तिक और नास्तिक। आस्तिक तो एक हो गया, दूसरा है आस्तिक, नास्तिक और आस्तिक, ठीक है। भारतीय दार्शनिक संप्रदाय को दो संप्रदायों को दो वर्गों में बांटा गया है, आस्तिक और नास्तिक। अब इसमें जो नास्तिक संप्रदाय के अंतर्गत एक तो जैन हो गया, ठीक है, चारवाक, यहाँ पे अगर चारवाक होता वो भी नास्तिक के अंतर्गत आता है, जैन है, चारवाक है, बौद्ध धर्म है, क्या है, बौद्ध धर्म, ये सभी क्या हैं, ये नास्तिक संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। बाकी जैसे सांख्य है, योग है, वैशेषिक है, न्याय है, मीमांसा है, वेदांत है, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं, ये आस्तिक संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं। किसके, आस्तिक संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन यहाँ पे जैन जो है वह राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है किस वेद को संगीत का वेद कहते हैं। देखिए आपको पता है हमारे वेद कितने हैं प्यारे दोस्तों, हमारे जो वेद हैं वह चार वेद हैं, ठीक है, जिसमें आपका ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद आते हैं। वेद संगीत का वेद जो है वो सामवेद है। सामवेद क्या है, यह संगीत का वेद है। ओके, इतनी बात क्लियर होती है। चलिए, वेदांत दर्शन के मूल ग्रंथ का क्या नाम है? वेदांत दर्शन के मूल ग्रंथ का नाम पूछ रहा है, ब्रह्मसूत्र बता देंगे हम, ठीक है। मूल ग्रंथ क्या है, Brahmasutra. Option B is the right one in this question. अद्वैतवाद के प्रतिपादक कौन हैं? अद्वैतवाद के प्रतिपादक शंकराचार्य हैं। कौन हैं? जो शंकराचार्य हैं यह अद्वैतवाद के प्रतिपादक हैं। विशिष्टाद्वैत पूछ रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विशिष्टाद्वैत के प्रतिपादक कौन हैं? तो भैया विशिष्टाद्वैत के जो प्रतिपादक हैं वह रामानुजाचार्य हैं। अगर आपसे अद्वैतवाद के प्रतिपादक पूछ ले तो शंकराचार्य, और अगर विशिष्टाद्वैत के प्रतिपादक पूछ ले तो रामानुजाचार्य हो जाएंगे। ध्यान रखिएगा क्वेश्चन, इसी तरीके के क्वेश्चन एज इट इज आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। वेदांत का अर्थ क्या होता है? वेदांत का अर्थ होता है वेदों का अंत, सॉरी वेदों का अंत नहीं, सॉरी सॉरी वेदों का अंतिम भाग वेदांत कहलाता है। प्यारे दोस्तों क्या कहलाता है? वेदों का अंतिम भाग वेदांत कहलाता है, ठीक है, इतनी बात क्लियर होती है। अजीव द्रव्य के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं? देखिए यहाँ पे अजीव द्रव्य की बात हो रही है, इसमें कई चीज़ें शामिल हो जाती हैं। इसमें आपका जीव द्रव्य अलग आएगा, अजीव द्रव्य अलग आएगा। तो अजीव द्रव्य के अंतर्गत आपके पुद्गल आ जाते हैं, आकाश है, धर्म अधर्म है, ये सभी चीज़ें अजीव द्रव्य के अंतर्गत आ जाती हैं, ठीक है। इसको फिर डीप में और बाद में समझा देंगे। क्वेश्चन कहता है पारमार्थिक ज्ञान निम्न में से नहीं है। कौन सा ज्ञान है जो पारमार्थिक ज्ञान नहीं है? तो इसमें जो मति ज्ञान है यह आपका पारमार्थिक ज्ञान के अंतर्गत नहीं आता है। क्वेश्चन कहता है जैन धर्म के कुल तीर्थंकर कितने थे? तो जैन धर्म के कुल तीर्थंकर आपको भी पता होंगे 24 थे। कितने थे? जैन धर्म के कुल तीर्थंकर 24 थे। थोड़ा इसके बारे में समझिए। भारतीय दार्शनिक चिंतन की विचारधाराओं में जैन दर्शन एक महत्वपूर्ण विचारधारा है। जैन दर्शन का उद्भव वैदिक कर्मकांड प्रधान विचारधारा के विरोध के फलस्वरूप हुआ था। जैन दर्शन का उद्भव कहाँ से हुआ था? वैदिक कर्मकांड प्रधान विचारधारा के विरोध के फलस्वरूप। जैन दर्शन के प्रवर्तक अगर आपसे पूछ ले तो वो ऋषभ देव हैं। जैन दर्शन के प्रवर्तक ऋषभ देव थे और कुछ विद्वान तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ को जैन धर्म का मूल प्रवर्तक मानते हैं। जैन धर्म में 24 तीर्थंकर हुए हैं। इस दर्शन के 24वें और अंतिम तीर्थंकर जो थे वो महावीर स्वामी थे। कौन? महावीर स्वामी। ओके, जैन शब्द की उत्पत्ति जिन शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है जीतना, अर्थात जिसने सांसारिक राग, द्वेष, माया, मोह को जीत लिया है, ऐसे लोग जिनकी उपाधि से विभूषित किए गए, ऐसे लोगों को जिन कहा गया। जिन शब्द का अर्थ आध्यात्मिक विजेता होता है। आध्यात्मिक विजेता को जिन कहते हैं, जिसने अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण कर लिया हो। ठीक है, जिनों के उपदेशों का पालन करने वाले जैन कहलाए। जिन्होंने जिन के उपदेशों का पालन किया वो जैन कहलाए और उनके संप्रदाय को जैन दर्शन या जैन धर्म के नाम से विभूषित किया गया। इतनी बात क्लियर हो गई। यहाँ पे ऑप्शन सी हमने पहले ही राइट बता दिया था। जिन कहते हैं, इसीलिए हमने आपको आगे पढ़ाया। इस तरीके के क्वेश्चंस आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। विजय प्राप्त करने वाला जिन, जिन का अर्थ होता है, जिन किसे कहते हैं? जिन का मतलब होता है विजय प्राप्त करने वाला, ठीक है, जिसने अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली हो। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर का नाम महावीर स्वामी था। क्या था? महावीर स्वामी। ठीक है, जैन धर्म, जैन धर्म के अनुसार शिक्षा का लक्ष्य क्या है? जैन धर्म के अनुसार शिक्षा का लक्ष्य आत्मा को पुद्गल के बंधन से मुक्त करना है। आत्मा को क्या करना है? पुद्गल के बंधन से मुक्त करना है। ऑप्शन जो डी है वो यहाँ पे राइट हो जाएगा। यहाँ पे कर, आपसे अगर पुद्गल का अर्थ पूछे तो पुद्गल का मतलब यहाँ पे कर्म बंधन होता है। ठीक है, कर्म के बंधनों से मुक्त होना। ठीक है, जैन धर्म अनेकांतवादी भी है क्योंकि वह, जैन धर्म अनेकांतवादी कैसे है? क्योंकि वह अनंत जीवों एवं भौतिक तत्वों के अस्तित्व को स्वीकार करता है, इसलिए इसे अनेकांतवादी भी कहा गया है। ठीक है, महायान संप्रदाय के ग्रंथों की भाषा क्या है? महायान संप्रदाय के ग्रंथों की भाषा संस्कृत है। महायान संप्रदाय के ग्रंथों की भाषा संस्कृत है। बौद्ध दर्शन में त्रिरत्न हैं, कौन है? तो देखिए बौद्ध दर्शन में त्रिरत्नों की अगर बात की जाए, शील, समाधि, प्रज्ञा। शील, समाधि, प्रज्ञा जो है ये बौद्ध दर्शन में तीन रत्न माने गए हैं। अब हमने आपको ये तो बता दिया कि बौद्ध दर्शन में तीन जो है कि आपको तीन रत्न हैं, शील, समाधि और प्रज्ञा। अब आप ये भी कंफ्यूज हैं कि सर शील क्या होता है, समाधि क्या है, प्रज्ञा क्या है। समझिए, बौद्ध दर्शन में मूल्यों को तीन भागों में विभक्त किया गया है, शील, समाधि और प्रज्ञा। इन्हें त्रिरत्न भी कहते हैं। शील का अर्थ है सात्विक कर्म, आपके जो कर्म है वो अच्छे हों, सात्विक हों, सत्य हों। समाधि का अर्थ है चित्त की नैसर्गिक एकाग्रता, यानी कि आप अपने मन को कंसंट्रेट करना। और प्रज्ञा का अर्थ है सत्य का साक्षात्कार, यानी कि सत्य से आमना सामना होना। ठीक है, आई बात समझ में। यहाँ पे शील का अर्थ है आपके कर्म सही हो, समाधि का अर्थ है अपने मन पर कंट्रोल होना चाहिए, प्रज्ञा का अर्थ है जो है सत्य से सामना। इसमें सदाचार को विशेष महत्व प्रदान किया गया है। ज्ञान की पूर्णता सदाचार से ही मिल सकती है। निर्वाण यानी कि मुक्ति की प्राप्ति के लिए साधक को शील, समाधि और प्रज्ञा की आवश्यक शिक्षा प्राप्त करना अनिवार्य है। तो ये क्वेश्चन हमारा क्लियर होता है। बौद्ध दर्शन में तीन रत्न हैं, शील, समाधि, प्रज्ञा। ऑप्शन ए राइट हो गया। अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से बौद्ध दर्शन का सिद्धांत कौन सा नहीं है? कौन सा नहीं है भाई? तो इसमें आपका देखिए प्रतीत्य समुत्पाद है, क्षणिकवाद है, कर्मवाद है, ये सभी बौद्ध दर्शन के क्या हैं, सिद्धांत हैं। ठीक है, प्रतीत्य समुत्पाद, क्षणिकवाद और आपका अनात्मवाद हो गया, कर्मवाद हो गया, अनीश्वरवाद हो गया, पांच स्कंद हो गए इसके, ये सभी बौद्ध दर्शन के सिद्धांत जो है सिद्धांत है। लेकिन इसमें जो आत्मवाद है ये नहीं होगा। अनात्मवाद होता हो जाता, आत्मवाद नहीं होगा। ऑप्शन डी राइट हो जाता है यहाँ पे। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा नास्तिक दर्शन है? अभी हमने आपको पीछे पढ़ाया था आस्तिक और नास्तिक में, तो जो बौद्ध है ये नास्तिक दर्शन है। कौन सा नास्तिक दर्शन है? बौद्ध नास्तिक दर्शन है। बाकी ये तीनों क्या हैं? आस्तिक दर्शन के अंतर्गत आते हैं। बौद्ध शिक्षा संस्था का नाम क्या था? बौद्ध शिक्षा संस्था का नाम विहार था। ठीक है, मठ और विहारों में बौद्ध धर्म की शिक्षा, बौद्ध शिक्षा कहाँ दी जाती थी? मठ और विहारों में। ऑप्शन सी राइट हो जाता है। बौद्ध अनुशासन किस पर आधारित है? बौद्ध जो अनुशासन है वह अष्टांग पथ पर आधारित है प्यारे दोस्तों। किस पर आधारित है? अष्टांग पथ पर। अब इसमें अष्टांग पथ में कौन-कौन आ जाते हैं? अष्टांग पथ में आपका सम्यक दृष्टि आती है, सम्यक संकल्प आता है, सम्यक वाक आता है और सम्यक कर्मांत आ जाता है, सम्यक आजीविका आ जाती है, सम्यक व्यायाम आ जाता है, सम्यक स्मृति आ जाती है, सम्यक समाधि आ जाती है। ये छह, ये आठ जो हैं वो बौद्ध अनुशासन के पथ हैं, आठ। ठीक है, हमने बता दिया आपको। और जो पीडीएफ है हमारी उसमें ये दिया हुआ है जो हमने दिया है। ये सारे क्वेश्चंस आपके जो मोस्टली क्वेश्चंस पूछे गए हैं एग्जाम्स में वो क्वेश्चंस हैं। महात्मा बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? महात्मा बुद्ध का जो बचपन का नाम था वह सिद्धार्थ था। क्या था? सिद्धार्थ था। सिंपल क्वेश्चन कोई भी बता देगा। बौद्ध धर्म में कितने आर्य सत्य हैं? बौद्ध धर्म में जो आर्य सत्य की बात की गई वो चार आर्य सत्य हैं। बौद्ध धर्म में कितने आर्य सत्य हैं भैया? तो वो चार आर्य सत्य हैं। एक तो दुख है, दूसरा दुख समुदाय है, तीसरा दुख निरोध है, चौथा दुख निरोध का मार्ग है और उसी के अंतर्गत जो है कि आठ आपके सोपान भी आते हैं जो हमने आपको बताया था। ठीक है, इतनी बात क्लियर होती है। 49 नंबर क्वेश्चन, बौद्ध धर्म में अध्यापक कितने प्रकार के थे? बौद्ध धर्म में जो अध्यापक थे वो हमारे दो प्रकार के थे। कितने? दो प्रकार के। अगला क्वेश्चन, आइडियलिज्म में इज्म का अर्थ क्या होता है? आइडियलिज्म का मतलब यहाँ पे आपका प्रयोजनवाद है, सॉरी आदर्शवाद है, सॉरी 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 आदर्शवाद। क्या है? आदर्शवाद। अब जो नेक्स्ट क्लास रहेगी, आप जब कमेंट करके बताएंगे कि सर हाँ क्लासेस हमको चाहिए, तो हम आदर्शवाद, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद, यथार्थवाद, ये सारे क्वेश्चंस लेकर के आएंगे। ये आज का लास्ट क्वेश्चन रहेगा आइडियलिज्म का। देखिए थोड़ा सा आपको आदर्शवाद के बारे में बता करके इस क्लास को हम खत्म करते हैं। देखिए आदर्शवाद को अंग्रेजी में आइडियलिज्म कहा जाता है। ये दो शब्दों से मिलकर के बना है, एक शब्द इसका आइडिया है, दूसरा शब्द इज्म है। बीच में जो एल लगा है ये अक्षर उच्चारण के सौंदर्य के लिए प्रयोग किया गया कि जो बोलने में शब्द है वो अच्छा लगे, आइडियलिज्म नहीं तो आइडियलिज्म हो जाता, अच्छा नहीं लगता, इसलिए इन्होंने बीच में एल फिट कर दिया। आइडिया का अर्थ विचार होता है और इज्म का अर्थ वाद होता है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन वाद आंसर हमारा राइट हो जाएगा, इसलिए इसे विचारवाद भी कहा जाता है। वर्तमान समय में हम प्रत्ययवाद, विचारवाद, अध्यात्मवाद के स्थान पर आदर्शवाद शब्द का अधिक प्रयोग करते हैं। ठीक है, आदर्शवादी दार्शनिक विचारों को ही सत्य मानते हैं। जो आदर्शवादी दार्शनिक होते हैं वो किसको सत्य मानते हैं? वो विचारों को, आपके थॉट्स को ही सत्य मानते हैं। प्लेटो ने भी चिंतन, विचारों और तर्क, इन सबको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया है। आदर्शवाद वो दर्शन है जो मन की प्रकृति को वास्तविक मानता है। इतनी बात क्लियर होती, बाकी हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आइडियलिज्म में इज्म का अर्थ क्या है? इज्म का मतलब होता है वाद। ठीक है, ये हमारा दो शब्दों से मिलकर बना है, आइडिया और इज्म। तो आइडिया का अर्थ होता है विचार, इज्म का अर्थ होता है वाद, इसीलिए इसको विचारवाद भी कहा गया है। ऑप्शन जो यहाँ पे ए है वो राइट हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, अब हम आपसे ये कहना बताना चाहते हैं कि जिस पीडीएफ से हम आपको समझा रहे थे इसकी थ्योरी, ठीक है, ये पेड विद्यार्थियों के लिए नोट्स होते हैं, सिर्फ पेड विद्यार्थियों को दिए जाते हैं। पेड का मतलब होता है कि आपको कुछ फीस पे करनी होती है एंड आपको नोट्स प्रोवाइड करा दिए जाते हैं। हालांकि प्रॉपर यूके एलटी के प्रॉपर नोट्स तो मेरे पास नहीं है, लेकिन उससे मिलता जुलता जो आपका सिलेबस है, जैसा कि सिलेबस मेरे पास मैंने आपको शुरुआत में दिखाया था, उसके हिसाब से हमने मैच किया है। बहुत ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट मैच कर रहा है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को पेड कंटेंट हमने दिया भी है। और ये क्वेश्चंस जो हैं आपको वो टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। नोट्स के लिए आप हमें 9628182649 इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके आप फीस जान सकते हैं और प्रोसेस जान सकते हैं क्या रहेगा। ठीक है, जो हमारा टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। ये जो सारे क्वेश्चंस हैं इनका आंसर हम यहाँ पे नोट करके और इसकी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देंगे, वहाँ से आप पढ़ेंगे। कमेंट करके आप बताइएगा कि क्लासेस आगे कंटिन्यू करनी है नहीं करनी है। Okay, thank you so much.